एलो गुद्मॉरनिंग स्टुडंस, तो आज हमारा जो नेक्स्ट कुछंन है इसमें हमने रैश्योbn नकालनी है पॉइंस तो दिया है जो कि यहां वह वह जुइंच वाला या जहां वह ॉपाइंट जाइन कर रहा है वह पॉइंस दिया है हमारे पस तो हमने ratio ने काल नहीं कि किस ratio में वो point उनको separate करता है तो suppose करते हैं कि suppose the point minus 16 divides the points a and this is b b in the ratio m1 is to m2 section formula के bisection formula क्या हाते मेरे पस xy equal to m1 x2 plus m2 x1 upon m1 plus m2 and m1 y2 plus m2 y1 upon m1 plus m2 यहां से देखें तो x यह point दिया है minus 1 and 6 वहां से m1 हमने वही रखा है x2 देखें अगर हम तो x2 हमारा 6 है 6m1 plus m2 तो m2 ही है और x1 देखें तो minus 3 m2 upon m1 plus m2 और यहां से देखें तो m1 y है और y2 देखें कितना है हमारा y2 है minus 8 plus m2 देखें m2 तो m2 ही है और y1 है हमारा 10 upon m1 plus m2 means यह हो गया कि यह हमारा जो है x वाला है और यह जो है y गॉर्डियेट है हम किसी एक वाले लेते हैं comparing x and y गॉर्डियेट तो यहां से हमारे पास यह मिल जाएगा minus 1 equal to यह होगा m2 upon m1 plus m2 इसी को अगर देखें हम तो solve करेंगे तो यह हो जाएगा minus m1 minus m2 equal to 6 m1 minus 3 m2 और इसमें से किया करते हैं like variables को अखठा कर लो means अगर इसको हम shift कर लेते हैं तो यह हो जाएगा minus m1 and minus 6 m1 और यह minus 3 m2 है यह left right side में plus हो जाएगा यहां से कितना बचा minus 7 m1 equal to यहां से minus 2 m2 यह cancel हो गया और यहां से m1 अगर इसको यहां लेआएगी तो m2 हो गया और यह क्या हो रहा है यह हो गया 2 7 मतलब यह जो रेशो हमारी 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 है m1 is to m2 equal to 2 is to 7 यह हमारी निकाल रहा है यह answer आगे